बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत आमना रज़ी Allah ताला अन्हा फरमाती हैं कि जब मेरा बच्चा मेरे पेट में था तो बड़ी अजीब अजीब चीज़ें दिखती थीं। अगर मैं घर से बाहर निकलती तो बादल का एक साया मेरे ऊपर आ जाता और मुझे धूप ना लगती। अगर मैं पानी भरने के लिए ज़मज़म के कुएं की तरफ जाती तो रास्ते में जितने पेड़ होते इनकी टहनियाँ मेरे सामने झुक जाती, जैसे मुझे सलाम कर रही हों। मैं हैरान थी कि आखिर ये सब मेरे साथ ही क्यों हो रहा है। और जब ज़मज़म के कुएं के पास पहुंचती तो नीचे का पानी अपने आप ऊपर आने लगता और मैं अपने हाथों ही से बाल्टी पकड़कर पानी भर लेती थी। मक्का की औरतें मुझे ज़मज़म के कुएं के पास खड़ी रखती थीं और मुझे जाने नहीं देती थीं। वो कहती थीं कि ए आमना, तुम थोड़ी देर और खड़ी रहो, वरना तुम्हारे जाने से ये पानी अभी नीचे चला जाएगा और फिर हमें पानी भरने में बहुत तकलीफ होगी। इसी तरह हज़रत आमना रज़ी Allah ताला अन्हा फरमाती हैं कि मैं औरतों से सुना करती थी कि जब पेट में बच्चा होता है तो माँ को बहुत ज़्यादा तकलीफ़ें झेलनी पड़ती हैं, लेकिन मैं हैरान थी कि मुझे इन 9 महीनों में कोई ऐसी तकलीफ़ देखने को ना मिली। यहाँ तक कि जब तक मेरा बच्चा मेरे पेट में रहा तो मेरे सर में दर्द तक ना हुआ। इसी तरह हज़रत आमना को बड़े अजीब अजीब ख्वाब भी नज़र आते थे। वो फरमाती कि मैं जब रात को सोती तो मुझे ख्वाब नज़र आता कि मेरे जिस्म के अंदर से एक नूर निकला है और इसने सारी दुनिया को रोशन कर दिया है। ये सब देखकर मुझे यकीन हो चुका था कि मेरे पेट में जो बच्चा है वो वाकई ही आम इंसान नहीं है। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा हज़रत abumutleb दिन रात काबे के पास जाकर काबे का गिलाफ पकड़कर Allah से रो रो कर दुआएं करते, या Allah मेरा बेटा अब्दुल्ला तो इस दुनिया में नहीं रहा, लेकिन इसके घर एक बच्चे की पैदाइश होने वाली है, या Allah इस बच्चे की हिफाजत फरमाना और मेरे अब्दुल्ला की नस्ल बाकी रखना। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सारे चचा इसी इंतज़ार में रहते थे कि मेरे भाई अब्दुल्ला के घर बच्चा कब पैदा होगा। यहूदियों की किताब तौरात में लिखा हुआ था कि जब आखिरी नबी आएगा तो इसके पैदा होने से 10 दिन पहले आसमान पर एक लाल रंग का सितारा निकलकर चमकने लगेगा। तो जब हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैदाइश के 10 दिन बचे तो आसमान पर वो सितारा निकल आया। इसे देखकर यहूदियों में भगदड़ मच गई और इनके आलमों ने सारे यहूदियों को जमा किया और कहा, देखो आसमान पर लाल तारा चमकने लगा है।
इसका मतलब है कि वो आखिरी नबी आने वाला है। जाकर मालूम करो कि इस वक्त मदीना में किसके यहाँ लड़की की पैदाइश में 10 दिन बचे हैं। यहूदियों ने जाकर मदीना में मालूम किया तो वहाँ बहुत सी औरतें हमल से थीं, लेकिन अभी किसी का वक्त करीब नहीं आया था। किसी के 2 महीने बाकी थे तो किसी के 4 महीने। इन यहूदियों ने आकर अपने आलमों को बताया कि मदीना में ऐसा कोई बच्चा पैदा होने वाला नहीं है। तो इनके आलमों ने कहा कि अब मक्का में जाकर देखो। तो सारे यहूदी मक्का पहुंचे और आकर मालूम किया कि वहाँ किसके घर बच्चे की पैदाइश होने वाली है। इन लोगों ने बताया कि हाँ, यहाँ मक्का में 5 औरतें ऐसी हैं जिनके घर बच्चे की पैदाइश होने वाली है। तो इन यहूदियों ने कहा कि नहीं, ऐसे बच्चे की पैदाइश के जिसका बाप वफात पा चुका हो, यानी जिसका बाप अब इस दुनिया में ना रहा हो। लोगों ने बताया कि हाँ, अब्दुल मुत्तलिब का पोता पैदा होने वाला है। इस बच्चे के बाप अब्दुल्ला की अभी कुछ महीने पहले वफात हो गई थी। ये सुनकर यहूदियों की हाय निकल गई और वह सब रोते चिल्लाते अपने आलमों के पास पहुंचे और कहा, हाय अफसोस, आज नबूवत यहूदियों से निकलकर मक्का वालों में पहुंच चुकी है। वक्त यूं ही गुजरता गया और आखिर वो दिन आया जिसका सभी को बहुत बेसब्री से इंतज़ार था, जिसका इंतज़ार आसमानों ज़मीन चरिंद परिंद हर मखलूक कर रही थी। आज इस बच्चे की पैदाइश हुई जिसकी वजह से इस दुनिया को बनाया गया। अगर वो ना होता तो शायद कुछ भी ना होता। आज इस बच्चे की पैदाइश हुई जिसके लिए चांद के 2 टुकड़े कर दिए गए। इस बच्चे की पैदाइश हुई जिसकी खातिर सूरज को अपनी जगह पर रोक दिया गया और Allah ने हुक्म दे दिया कि ए सूरज अभी मत डूबना, क्योंकि मेरे हबीब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अभी असर की नमाज नहीं पढ़ी है। आज इस बच्चे की पैदाइश हुई जिसके पास सारी ज़िंदगी में जिब्राईल अलैहिस्सलाम 26,000 बार आए। रात का वक्त हो चुका था। हज़रत आमना के पेट में हल्का सा दर्द उठा और इनको महसूस हुआ कि शायद आज मेरे बच्चे की पैदाइश होने वाली है। तो इन्होंने हज़रत अब्दुल मुत्तलिब को इस बात की खबर दी। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब ने अपने मोहल्ले की एक दाई hazrat shefa को अपने पास बुलाया और कहा कि आज रात तुम आमना के साथ ही रहो, क्योंकि मेरे बेटे अब्दुल्ला के घर आज बच्चा पैदा होने वाला है। रात गुजरती गई, चांद भी कहीं खामोश होकर बादलों में छुप गया। हज़रत आमना रज़ी Allah ताला अन्हा फरमाती हैं कि जिस रात मेरे घर बच्चे की पैदाइश हुई तो इस दिन मेरे घर में गरीबी का ये आलम था कि हमारे यहाँ चिराग में तेल जलाने के भी पैसे नहीं थे। इसी गरीबी में हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में तशरीफ़ लाए।
इस रात हज़रत abumutleb और इनके सारे लड़के घर के बाहर बैठे रहे कि अगर मेरे भाई अब्दुल्ला की बीवी के साथ कोई भी हादसा हो तो हम फ़ौरन इसके लिए इलाज का इंतज़ाम करेंगे। पूरी रात कोई भी नहीं सोया। रात ढलती जा रही थी, चांद भी खामोश होकर डूब चुका था। हर तरफ अंधेरा ही अंधेरा था। घर के अंदर भी अंधेरा था, घर के बाहर भी अंधेरा था। सहरी का वक्त हो चुका था कि अचानक हज़रत आमना के पेट में हल्का सा दर्द उठा और वो समझ गईं कि अब बच्चे की पैदाइश होने वाली है। इन्होंने दाई शिफा को आवाज़ देकर कहा कि मुझे दर्द हो रहा है। एक घंटा पैदाइश को गुजरा और फिर सुबह होने से कुछ पहले हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में तशरीफ़ लाए। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश पर तीन बातें बड़ी अजीब हुईं जिन्हें देखकर दाई शिफा भी हैरान रह गईं। पहली चीज़ के जब बच्चा पैदा होता है तो इसकी नाफ माँ की आंत से जुड़ी होती है, लेकिन हमारे हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नाफ माँ की आंत से बिल्कुल अलग थी। दूसरी चीज़ के जब बच्चा पैदा होता है तो इसके साथ बहुत ज़्यादा गंदगी निकलती है, लेकिन हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब पैदा हुए तो अंदर से गलाज़त का एक कतरा भी नहीं निकला। तीसरी चीज़ के जब लड़का पैदा होता है तो इसका ख़तना नहीं हुआ होता, लेकिन हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब पैदा हुए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का माँ के पेट के अंदर ही ख़तना हुआ था, दुनिया में आपका ख़तना नहीं किया गया। ये तीन चीज़ें देखकर दाई शिफा घबरा गई और हज़रत आमना रज़ी Allah ताला अन्हा से कहने लगी, ए आमना, मैंने अपनी सारी ज़िंदगी में ऐसा बच्चा नहीं देखा। hazrat shefa ने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी गोद में लेकर एक तरफ ज़मीन पर लिटा दिया। दाई शिफा ने जैसे ही हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ज़मीन पर लिटाया, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक झटके से करवट बदली और घुटने टेक कर सीधे सजदे में चले गए। ये देखकर हज़रत आमना रज़ी Allah ताला अन्हा की हैरानी की इंतहा न रही। पूरे पंद्रह मिनट तक हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सजदे में रहे और फिर अपना सर उठाकर आसमान की तरफ उंगली से इशारा किया और सारी दुनिया को बता दिया कि ए लोगों, इस दुनिया को पैदा करने वाली ज़ात सिर्फ Allah ही की है। हज़रत आमना रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि मैंने अपने बच्चे को अपनी गोद में लिया तो अचानक क्या देखती हूँ कि आसमान के तारे ज़मीन के करीब होते चले जा रहे हैं और फिर अचानक एक बादल का साया मेरे कमरे के अंदर आया और फिर मेरी गोद से मेरा बच्चा इस बादल के साए में गायब हो गया। इस बादल के अंदर से एक आवाज़ आने लगी, ए जिब्राईल अलैहिस्सलाम, इस बच्चे को सारी दुनिया के चक्कर लगवाओ, सारे नबियों की खूबियाँ दो, यूसुफ की खूबसूरती दो, इसे अय्यूब का सब्र दो, इसे इब्राहीम की दोस्ती दो, इसे दाऊद की मीठी ज़ुबान दो और फिर हज़रत आमना रज़ी Allah ताला अन्हा फरमाती हैं कि थोड़ी देर बाद वो बादल का साया ख़त्म हो गया और मैं देखती हूँ कि मेरा बच्चा मेरी गोद में लेटा हुआ था। सुबह होने वाली थी। दाई शिफा ने बाहर निकलकर हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा हज़रत अब्दुल मुत्तलिब को खुशखबरी सुनाई और कहा, ए अब्दुल मुत्तलिब, तुझे पोता मुबारक हो। ये सुनकर रात भर के जागे अब्दुल मुत्तलिब की सारी थकन जैसे एक पल में ख़त्म हो गई हो और वो इतना ज़्यादा खुश हुए कि इनकी आंखों से आंसू बहने लगे और दाई शिफा से कहा कि जल्दी से मुझे मेरा पोता ला कर दो। दाई शिफा जैसे ही हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बाहर लेकर आई तो नज़र पड़ते ही सबके होश उड़ गए। इस कदर खूबसूरत बच्चा आमना के घर पैदा हुआ है। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब बहुत बूढ़े हो चुके थे, लेकिन फिर भी मारे खुशी के अपने पोते को गोद में लिए काबा की तरफ दौड़ते चले जा रहे थे। सारे मक्का वाले भी खुशी से नारा लगाते हुए हज़रत अब्दुल मुत्तलिब के पीछे चल रहे थे। काबे के पास पहुंचकर अब्दुल मुत्तलिब ने Allah से दुआ मांगी कि ए Allah, मेरे पोते को सलामत रखना और इसे ज़िंदगी में बहुत बड़ा इंसान बनाना। शायद अब्दुल मुत्तलिब को ये नहीं पता था कि इनका पोता तो वो इंसान है जिसकी खातिर इस दुनिया को बनाया गया है। इनका पोता इतना बड़ा इंसान है कि Allah ने मेराज के मौका पर ज़मीन से उठाकर सातवें आसमान पर अपने सामने बिठाया और इससे बातें की। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब ने काबे का ग़िलाफ़ पकड़कर अपने पोते के लिए दुआएं मांगी और फिर इन्होंने पोते का नाम मुहम्मद रखा। मुहम्मद का मतलब होता है कि जिस इंसान की बहुत ज़्यादा तारीफ़ की जाए। ये नाम सुनकर मक्का वाले कहने लगे, ए अब्दुल मुत्तलिब, ये कैसा अजीब सा नाम तुमने अपने पोते का रख दिया है, हमने तो आज तक ऐसा नाम नहीं सुना। तो हज़रत अब्दुल मुत्तलिब ने जवाब दिया कि ए मक्का वालों, तुम्हें क्या पता कि मेरे इस बच्चे की एक दिन ऐसी शान होगी, लोग इसके पीछे चलेंगे। नाजरीन, उम्मीद है कि आपको हमारी वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। हमारी वीडियो को लाइक और शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार लाजमी करें। शुक्रिया।